हफ्ते भर से चर्चा में रही ट्रेनी IAS पूजा खेडकर और उनके परिवार को लेकर मामला अब और गंभीर हो गया है। पुणे पुलिस सूत्रों का कहना है कि पूजा की मां के खिलाफ दर्ज एफआईआर के बाद पूरा परिवार फरार हो गया है। पुणे पुलिस की एक टीम रविवार और फिर सोमवार को पूछताछ के लिए प्रोबेशनरी IAS पूजा खेडकर के घर पहुंची, लेकिन पूरा परिवार गायब मिला। पूजा की मां पर किसानों को पिस्तौल से धमकाने का आरोप है। पुलिस ने बताया कि परिवार को ढूंढने के लिए तीन जांच टीमें बनाई गई हैं। पिछले हफ्ते पूजा की मां मनोरमा खेडकर का एक वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें वह पुणे में किसानों को धमका रही थी। एक किसान की शिकायत पर उनके खिलाफ भारतीय दंड संहिता आईपीसी और भारतीय शस्त्र अधिनियम आर्म्स एक्ट की विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया था। सूत्रों के अनुसार पुलिस पूजा खेडकर की मां मनोरमा और पिता दिलीप खेडकर को खोज रही है, लेकिन वे अपने घर पर नहीं हैं और उनके फोन भी बंद हैं। अधिकारियों का कहना है कि परिवार जांच में सहयोग नहीं कर रहा है। पुलिस की क्राइम ब्रांच और स्थानीय पुलिस स्टेशन के अधिकारियों समेत कई टीमें पुणे और आसपास के इलाकों में उनकी तलाश कर रही हैं। इस बीच पुलिस ने रविवार को मनोरमा को कारण बताओ नोटिस जारी किया है, जिसमें पूछा गया है कि क्यों न उनका बंदूक लाइसेंस रद्द कर दिया जाए। पिछले हफ्ते मनोरमा खेडकर के खिलाफ किसानों को धमकाने को लेकर एफआईआर दर्ज की गई थी, जिसमें कई धाराएं और आर्म्स एक्ट शामिल हैं। वीडियो में, जो 2023 का है, मनोरमा खेडकर कुछ लोगों को बंदूक दिखाकर धमकाते हुए देखी जा सकती हैं। यह मामला किसानों की जमीन पर अवैध कब्जा करने की कोशिश से जुड़ा हुआ है। मनोरमा पर आरोप है कि उन्होंने जमीन पर कब्जे को लेकर किसानों को धमकाया और मीडिया को भी धमकाया। उन्होंने मीडिया कर्मियों पर हमला किया और धमकी दी कि अगर उनकी बेटी ने आत्महत्या कर ली तो सभी को जेल में डाल देंगी। पिछले हफ्ते ही पूजा खेडकर का ट्रांसफर पुणे से वाशिम जिले में कर दिया गया था। महाराष्ट्र सरकार ने सत्ता के दुरुपयोग की शिकायतों के बाद यह ट्रांसफर किया है। पुणे कलेक्टर डॉक्टर सुहास दिवासे ने मुख्य सचिव को पत्र लिखकर पूजा खेडकर की शिकायत की थी। अब पूजा खेडकर वाशिम जिले की एडिशनल असिस्टेंट कलेक्टर के रूप में नियुक्त हैं, लेकिन मां के खिलाफ दर्ज मामले के बाद से पुलिस का पूजा से भी संपर्क नहीं हो पा रहा है। पुणे में अपने प्रोबेशन के दौरान पूजा खेडकर ने कई विशेष सुविधाओं की मांग की थी, जो आमतौर पर प्रोबेशनरी अधिकारियों को नहीं मिलती। उन्होंने लाल नीली बत्ती और वीआईपी नंबर प्लेट वाली अपनी निजी ऑडी कार का इस्तेमाल किया, अपनी गाड़ी पर महाराष्ट्र सरकार का बोर्ड लगाया और अतिरिक्त सुविधाओं की मांग की। पूजा के पिता, जो खुद एक रिटायर्ड प्रशासनिक अधिकारी हैं, ने भी जिला कलेक्टर के दफ्तर पर दबाव डाला कि उनकी बेटी की मांगें पूरी की जाएं। इस घटना से जुड़े सभी पहलुओं पर नजर रखते हुए हम आपको इस मामले पर आगे की जानकारी और अपडेट्स देते रहेंगे। यह घटना प्रशासनिक अधिकारियों की जिम्मेदारियों और आचार संहिता पर सवाल खड़े करती है। अगर आपको यह वीडियो जानकारीपूर्ण लगी हो तो कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप ताज़ा खबरों और रोचक घटनाओं से जुड़ी हर जानकारी सबसे पहले पा सकें।
अपने विचार और सुझाव हमें कमेंट्स में बताएं। हम आपकी प्रतिक्रिया का स्वागत करते हैं। धन्यवाद। जुड़े रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगली वीडियो में।